हमने यहाँ कहा ना कि सरकार किसके लिए, उनके लिए जो जिन्होंने पीठ में खंजर भोंका उनके लिए हम जाएंगे, या बिहार में हम सरकार गिरा के और बिहार में फिर से चुनाव कराएंगे तो हजारों करोड़ रुपए का खर्चा होगा, बिहार के लोगों का नुकसान होगा, तो ये हम कभी नहीं चाहेंगे।
नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. आज की शाम बिहार के सियासत के लिए काफी खास थी, वो इसलिए क्योंकि जिस तरीके से मुकेश सहनी ने इस बात का ऐलान कर दिया कि वो NDA की बैठक का बहिष्कार करेंगे और उन्होंने यही किया भी। NDA के तमाम घटक दलों के साथ जब बैठक हुई, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी वहां पर मौजूद थे, लेकिन वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी उस बैठक से गायब दिखाई दिए। लेकिन इन सब के बीच इससे अलग होकर मुकेश सहनी ने अपने आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा था और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कई तरह की बातें कही, लेकिन इन सब के बीच इस्तीफे को लेकर भी उन्होंने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि मैं किसी दल का नेता नहीं हूं, बल्कि मैं स्वयं एक पार्टी का मालिक हूं। एक पार्टी है जो सिर्फ और सिर्फ मेरी है और मेरा जब मन करेगा तो मैं कहीं से इस्तीफा नहीं, बल्कि जो तस्वीरें पहले इतिहास में अगर हम जाएं तो जिस तरीके से आरजेडी का दामन उन्होंने छोड़कर NDA का दामन थामा, उस वक्त की तस्वीरों को याद करते हुए जब मीडिया कर्मियों ने उनसे सवाल किया कि क्या वाकई आप इस्तीफा देकर NDA से आरजेडी का दामन थामेंगे, महागठबंधन का दामन थामेंगे, तो उन्होंने इन तमाम बातों को सिरे से खारिज करते हुए ये कह दिया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार पूरे पाँच साल तक चलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई दो मत नहीं है। क्या कुछ कह रहे हैं मुकेश सहनी अपने इस्तीफे को लेकर, आप उनकी पूरी बात को सुनिए।
हमारी NDA की सरकार है और हमारी अपनी सरकार है, और हम भला किसी पार्टी का नेता नहीं है कि हम जाके इस्तीफा किसी को जाके सौंपेंगे। हम अपनी पार्टी के हम स्वयं मालिक हैं, सुप्रीमो हैं, हमारे साथ चार विधायक हैं, मजबूती से विधायक हमारे साथ है। और आने वाले समय में हमने यहाँ कहा ना कि सरकार किसके लिए, उनके लिए जो जिन्होंने पीठ में खंजर भोंका उनके लिए हम जाएंगे, या बिहार में हम सरकार गिरा के और बिहार में फिर से चुनाव कराएंगे तो हजारों करोड़ रुपए का खर्चा होगा, बिहार के लोगों का नुकसान होगा, तो ये हम कभी नहीं चाहेंगे। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में पाँच साल सरकार चलना है, लेकिन कहीं पे अगर कोई कमी है तो उसको हम लोगों को ठीक करना है, ना ही कि उसको कोई इशू बनाना है। बहुत बहुत धन्यवाद।
बता दें कि बिहार में सत्ता परिवर्तित हो गई, इस बात के दावे चिराग पासवान, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव, साथ ही साथ महागठबंधन के तमाम दलों की तरफ से लगातार किए जा रहे थे। और यही वजह है कि जैसे ही मुकेश सहनी ने इस बात का ऐलान किया कि वो NDA के घटक दल के बैठक में शामिल नहीं होंगे, बैठक का जब से उन्होंने बहिष्कार किया तब ये चर्चाएं और जोरों पर होने लगी कि क्या वाकई मुकेश सहनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की जानकारी देंगे कि वो NDA छोड़ रहे हैं। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उन्होंने जो भी अपनी बातें थी, जो भी उन्हें कहना था, योगी आदित्यनाथ पर वो जमकर बरसे, बीजेपी सरकार पर जमकर बरसे, लेकिन इन सब के बीच उन्होंने साफ कर दिया है कि बिहार में सत्ता परिवर्तित नहीं होगी, इस्तीफा मैं नहीं दूंगा, मुझे जनता की चिंता है, बिहार की चिंता है और जो कुछ भी तस्वीर सामने आ रही है, NDA में अगर सब कुछ ठीक नहीं होने की बात हुई तो उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, आने वाले दिनों में बिहार की सरकार अगले पाँच वर्षों तक जरूर चलेगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।